हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, Republic भारत के मशहूर और पॉपुलर एंकर Vikas Sharma जी का निधन हो गया है और अब वो हमारे बीच नहीं हैं। बहुत सारे लोगों के मन में इनके मौत के कारण को लेकर कंफ्यूजन है कि किस कारण इनकी मौत हुई, तो वही बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वो तीन दिन से बीमार चल रहे थे, उनका इलाज चल रहा था कैलाश हॉस्पिटल में नोएडा में, और तीन दिन बुखार आने के बाद उन्होंने आखिरी सांस कैलाश हॉस्पिटल में ली थी। तो अभी Republic मीडिया नेटवर्क की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट आ गया है और इससे साफ पता चलता है कि उनकी मौत का असली कारण क्या था। तो जो स्टेटमेंट आई है official statement Republic media network की तरफ से, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। वो लिखते हैं, with profound sorrow we share with you the devastating news of the loss of our dearest colleague Vikas Sharma on 4th February 2021. Vikas bravely battled post-COVID ailments and complications over the past few days with valiant spirit that he demonstrated throughout his life. यानी कि स्टेटमेंट में कहा गया है कि Vikas Sharma जी को कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन हुआ था, उनको कोरोना वायरस का इन्फेक्शन था, लेकिन उन्होंने इसका सामना बहुत ही साहस के साथ किया और वो इस जंग को जीत भी गए थे, उनका इन्फेक्शन चला भी गया था। लेकिन पोस्ट कोविड एलिमेंट्स यानी कि ठीक होने के बाद भी जो कभी-कभी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं कोविड नाइन्टीन के, उससे उनको बुखार आने लगा और फिर वो हॉस्पिटल में भर्ती थे। तीन दिन उनका बुखार आया, उनको बुखार आया और उसके बाद उन्होंने आखिरी सांस ली कैलाश हॉस्पिटल में नोएडा में। दोस्तों, जैसा आप जानते हैं कि बहुत सारे मेडिकल एक्सपर्ट्स ने ये कहा है कि जिनको कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन होता है तो वो ठीक तो हो जाते हैं, लेकिन ये कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन से उनका जो इम्यूनिटी है वो पावर बहुत ही कम हो जाता है, लंग्स वीक हो जाते हैं, हार्ट वीक हो जाता है और बाकी जो ऑर्गन्स हैं वो भी वीक हो जाते हैं। तो कई लोगों में जिनकी इम्यूनिटी थोड़ी सी कम है उनको पोस्ट कोविड एलिमेंट्स या कॉम्प्लिकेशंस शुरू हो जाते हैं और इससे प्रॉब्लम सीरियस हो जाती है और फिर परेशानी हो जाती है। तो Vikas Sharma जी के केस में भी यही हुआ, उनको कोरोना वायरस का इन्फेक्शन हुआ था, कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन था, उन्होंने उस जंग को लड़ा भी, वो ठीक भी हो गए थे, लेकिन क्योंकि कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन बॉडी को वीक कर देता है, इम्यूनिटी पावर को वीक कर देता है, लंग्स को, हार्ट को वीक कर देता है, बाकी ऑर्गन्स को वीक कर देता है और इसके बाद बाहर के जो इन्फेक्शंस हैं वो अटैक करते हैं बॉडी को, क्योंकि बॉडी वीक हो जाता है तो उससे फिर बॉडी में इन्फेक्शन आ सकता है और जिनकी इम्यूनिटी थोड़ी सी वीक है तो वो प्रॉब्लम फेस करते हैं और कभी-कभी प्रॉब्लम सीरियस भी हो जाता है। तो Vikas Sharma जी के केस में यही हुआ, उनको पोस्ट कोविड एलिमेंट्स और कॉम्प्लिकेशंस हो गया था, जिसकी वजह से उनको बुखार आ रही थी और फिर वो इस जंग को हार गए और हमारे बीच से वो अब नहीं है हमारे बीच में। तो बहुत ही दुखद समाचार है, बहुत ही सैड न्यूज़ है। अब जब भी हम Republic भारत देखेंगे नौ बजे उनकी जो प्रोग्राम आती थी, ये भारत की बात है, तो बहुत ही याद आएंगे, हम लोग बहुत ही उनको मिस करेंगे। उनका जो जोश था बोलते वक्त, जो अपनी दिल के अंदर जो सच्चाई थी, वो दिल से बात करते थे, दिल से बोलते थे, तो वो हम लोग मिस करेंगे। तो हमारी यही प्रार्थना है भगवान से कि उनकी आत्मा को शांति मिले, उनके फैमिली को भी भगवान शक्ति दें ताकि वो इस दुखद घड़ी को अच्छी तरह से बियर करें, साहस के साथ बियर करें। यही हमारी दुआ है। और Vikas Sharma जी जहाँ भी हों, रेस्ट इन पीस, आपकी आत्मा को शांति मिले। मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों, बाय बाय।